हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल More Creative पर स्वागत है। आई जाने मध्यप्रदेश किसान कर्ज माफी को लेकर नया अपडेट आया है। कमलनाथ सरकार का ये बयान है कि यदि मध्यप्रदेश के किसानों को कर्ज माफ़ी चाहिए तो उन्हें इन शर्तों को पूरा करना होगा। कौन-कौन सी शर्तें हैं हम देख लेते हैं। आप ये भी जानेंगे कि KCC Loan का क्या होगा और आप फार्म कहां से लेंगे, आपको फार्म कहां जमा करने हैं, क्या है मुख्य शर्त जिससे कमलनाथ सरकार इस प्रकार के अपडेट देते रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। कमलनाथ सरकार का कहना है मध्यप्रदेश किसान कर्ज माफी चाहिए तो इन शर्तों को करें पूरा। 15 जनवरी 2019 का अपडेट है, जाने पूरा अपडेट। यदि अपडेट आपको अच्छा लगे या जानकारी अच्छी लगे तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर ले तथा अगले अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मध्यप्रदेश कर्ज माफी चाहिए तो इन शर्तों को करे पूरा, अन्यथा कमलनाथ सरकार नहीं देगी राहत। बहुत सारे किसान गए थे तो उप संचालक कृषि विभाग के हैं, उन्होंने बयान जारी किया है। मैं आपको पूरा बयान बता देता हूं क्या है। फार्मर लोन व्यूवर, प्रदेश के किसान मुख्यमंत्री कर्ज माफी योजना के तहत केवल 2 लाख रुपए तक कर्ज माफी का लाभ ले सकेंगे। योजना का लाभ उन किसानों को मिलेगा जिन्होंने बैंक से खाद बीज या केवाईसी के तहत कर्ज ले रखा है। कर्ज माफी का लाभ लेने के लिए ऋण खाते से आधार का लिंक होना आवश्यक है। आधार कार्ड लिंक न होने व आवेदन न करने पर किसान इसका लाभ नहीं ले सकेंगे। इसका मतलब हुआ कि आपने बैंक से खाद बीज या केवाईसी के तहत यदि लोन लिया है वही माफ़ होगा। आपको आधार कार्ड लिंक कराना अनिवार्य होगा। आपको कर्ज माफ़ी के लिए कर्ज माफ़ी आवेदन भी करना जरूरी होगा, तभी आप इस कर्ज माफ़ी का लाभ ले सकते हैं। एमपी ऑनलाइन द्वारा 15 जनवरी से लाइव पोर्टल चालू किया जा रहा है, जिस पर किसानों से मिलने वाले आवेदन ऑनलाइन अपडेट किए जाएंगे। किसानों को 3 श्रेणियों में रखा जाएगा। किसान जिस श्रेणी में आएगा उसे उस रंग का फॉर्म भरना होगा। फॉर्म किसान को निःशुल्क मिलेगा। 15 जनवरी से एमपी ऑनलाइन, मतलब इसकी वेबसाइट होती है W W W dot M P online dot government dot in. इस पे किसानों के फार्मों की जानकारी अपडेट हो जाएगी। आप वहां से भी देख सकते हैं किन किन किसानों का नाम कर्ज माफ़ी में शामिल हुआ है। 3 प्रकार के फॉर्म भरने हैं, मैंने पिछले वीडियो में भी कई बार बता चुका हूं। हरा फॉर्म वे किसान भरेंगे जो जिनका आधार कार्ड है।
सफ़ेद फॉर्म वे किसान भरेंगे जिनका आधार कार्ड नहीं है लेकिन अन्य दूसरे दस्तावेज हैं, और गुलाबी फॉर्म वे किसान भरेंगे जिनके पास न तो आधार कार्ड है और ना ही किसी प्रकार का अन्य कोई दस्तावेज है। ठीक है, पंद्रह से सूची होगी चस्पा, तीन रंग के मिलेंगे फॉर्म। पंद्रह जनवरी से ग्राम पंचायत भवन व वार्ड ऑफिस पर कर्जदार किसानों की सूची चस्पा की जाएगी। सूची तीन रंग की होगी, हरी, सफ़ेद व गुलाबी। हरी सूची में उन किसानों के नाम होंगे जिनके आधार खाते से लिंक हैं। सफ़ेद सूची में उनके नाम होंगे जिनके खाते से आधार लिंक नहीं है, तथा गुलाबी सूची में वे किसान होंगे जिनका नाम इन दोनों सूची में नहीं है। ठीक है, जो किसान जिस रंग की सूची में है उसे आवेदन उसी रंग का देना होगा। ठीक है, क्लियर हो गया ना आपको। अब फॉर्म कहाँ से मिलेंगे और कहाँ जमा कराएं? यहाँ कराएं फॉर्म जमा। किसान जिस ग्राम पंचायत में निवासरत है वह उसी पंचायत में ग्राम सचिव, ग्राम रोजगार सहायक व नोडल अधिकारी के पास फॉर्म जमा कर सकते हैं। निगम सीमा में आने वाले किसान वार्ड ऑफिस में फॉर्म जमा कर सकते हैं। निगम सीमा मतलब जो बड़े शहरों में रहते हैं, ठीक है, वे भी अपना फॉर्म वार्ड ऑफिस में जमा करा सकते हैं। दो लाख से अधिक का कर्ज स्वयं चुकाए किसानों को दो लाख रुपए तक की कर्ज माफ़ी का लाभ मिलेगा। यदि आपने दो लाख रुपए कर्ज चुकाए हैं तो आपको दो लाख रुपए माफ़ कर दिए जाएंगे, भले ही अलग-अलग बैंकों से किसान क्रेडिट कार्ड के तहत अधिक कर्ज ले रखा हो। यदि आपने दो बैंकों से चार लाख ले रुपए ले रखा है लोन, तो आपके केवल दो लाख ही माफ़ होंगे। ठीक है, इस प्रकार से केसीसी के बारे में उन्होंने कहा है। का, काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारा सेंट्रल बैंक में दो लाख का है और सोसाइटी में एक लाख का है, तो क्या होगा? दोनों को मिला करके सबसे पहले प्राथमिकता सोसाइटी को दी जाएगी, उसके बाद फिर केसीसी। तो इसका एक लाख और वहाँ का एक लाख, इस प्रकार से केवल दो लाख ही माफ़ होंगे। आगे फॉर्म आपको वहाँ से मिलेंगे जिस बैंक से आपने लोन लिया है, चाहे वह सोसाइटी हो या फिर कोई अन्य बैंक हो, वहीं से आपको फॉर्म भी मिलेंगे। आप वहाँ जाएं और उनसे फॉर्म मांगे और अपनी फॉर्म के बारे में बताएं कि मेरे पास आधार कार्ड है या मेरा आधार कार्ड बैंक से लिंक है या फिर आधार कार्ड नहीं है, दूसरी आईडी है या फिर आधार कार्ड भी नहीं है या अन्य आईडी भी नहीं है। इस प्रकार से आपको जानकारी देनी होगी, तब जाकर के आपको वे फॉर्म देंगे। सम्मान प्रमाण पत्र भी मिलेगा। एक अप्रैल 2007 से 31 मार्च 2018 के बीच कर्ज लेने वाले सभी किसानों को कर्ज माफी का लाभ मिलेगा। एक अप्रैल 2007 से 31 मार्च तक के कर्ज को माफ़ किया जाएगा। शासन से राशि पहुंचने के बाद बैंक किसान को ऋण मुक्ति का प्रमाण पत्र देगा। इसके साथ ही 12 दिसंबर 2018 तक जो किसान आंशिक या कर्ज का पूर्ण भुगतान कर चुके हैं उन्हें भी इसका लाभ मिलेगा। 31 मार्च से 12 दिसंबर तक का बात कहा था उन्होंने, तो 12 दिसंबर तक का जिन्होंने कर्ज पटा दिया है उनको भी राहत राशि के रूप में लाभ दिया जाएगा। बैंक में शासन की ओर से राशि पहुंचने के बाद बैंक बकाया काटकर बाकी का पैसा किसान के खाते में पहुंचाएगी। जो किसान आंशिक या पूर्ण भुगतान कर चुके हैं उन्हें बैंक की ओर से सम्मान प्रमाण पत्र भी मिलेगा। एक नज़र और हम डाल लेते हैं, हालांकि मैंने पिछले वीडियो में बताया भी है, फिर भी बहुत ज़रूरी चीज़ है कर्ज माफ़ी। दो लाख रुपए अगर हो, दो लाख रुपए को कमाने के लिए हमको किसान दोस्तों को बहुत साल लग जाते हैं, क्योंकि इतना सारा खर्च होता है खेती करने में और आमदनी कुछ नहीं होती। इसलिए इन खबरों से अपडेट होकर के आप अपना अच्छे से कार्य करें ताकि इस योजना का लाभ ले सकें। राष्ट्रीयकृत व ग्रामीण बैंक के खातेदार को ऋण पुस्तिका के प्रथम पेज की फ़ोटो काफ़ी आवेदन में लगानी है। जब आप फॉर्म भरोगे तो आपकी जो ऋण पुस्तिका है, जिसको पावती बोलते हैं, उसकी फर्स्ट पेज की फोटोकॉपी आपको आवेदन में लगानी है। किसान 15 जनवरी से 5 फरवरी तक आवेदन कर सकेंगे। फॉर्म भरने की डेट है 15 जनवरी से 5 फरवरी तक, ठीक है। इस बीच किसान खाते से आधार भी लिंक करवा सकेंगे। इसी
ज़रूर करवाएं आधार कार्ड को अपने बैंक खाते से लिंक और कर्ज माफ़ी का फॉर्म ज़रूर भरें। एक बार फिर मैं कहूँगा।
आपके आधार को बैंक से लिंक कराना है, ठीक है। 5 फरवरी से 10 फरवरी के बीच किसानों के आवेदन ऑनलाइन फीड किए जाएंगे। किसान के मोबाइल पर फॉर्म ऑनलाइन जमा होने का मैसेज भी आएगा, ठीक है। आगे 10 फरवरी से 15 फरवरी तक बैंक फार्मों का सत्यापन करेंगे। 20 फरवरी को कृषि कल्याण बोर्ड से कर्ज राशि की मांग की जाएगी। 21 फरवरी को कर्ज की राशि मिलेगी। 22 फरवरी को राशि किसानों के खातों में आवंटित की जाएगी। इस प्रकार डेट वाइज डेट पुनः नया अपडेट है, आप इसको अच्छे से समझ लें, अच्छे से पढ़ लें ताकि आपको सुविधा हो। आधार लिंक होना अनिवार्य है। किसान का 2 लाख रुपए तक का कर्ज माफ होगा। ऋण खाते से आधार लिंक होना व आवेदन करना अनिवार्य। एक बार फिर मैं बता दूं, आपको आवेदन भरना जरूरी है और अपने आधार को खाते से लिंक करना बहुत ज़रूरी है। उसकी डेट मैंने बता दी है, ठीक है। 15 जनवरी से 5 फरवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे और उसी दौरान आपके आधार कार्ड खातों से लिंक किए जाएंगे, ठीक है।
फॉर्म ऑनलाइन फीड होने पर किसान के मोबाइल पर एसएमएस पहुंचेगा, जिसके बाद 15 जनवरी को कर्ज माफी वाले किसानों की सूची चिपकाई जाएगी। डॉक्टर आनंद बड़ोनिया, उप संचालक कृषि किसान कल्याण विभाग। इस प्रकार से उन्होंने पूरा बयान दिया है। कृषि किसान कल्याण विभाग के उप संचालक हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से अपडेट था। यदि आपको किसी भी प्रकार का डाउट हो या शंका हो तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके कमेंटों के जवाब देने की। तो मिलते हैं सर। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा अगले अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि इसी प्रकार की अगली खबर के लिए आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।